जलालपुर भियांव ब्लॉक में तमसा नदी का टूटा पुल जिलाधिकारी ने किया निरीक्षण। जिलाधिकारी अविनाश सिंह द्वारा जलालपुर के विकासखंड भियांव के राजस्व ग्राम करमुल्हा का निरीक्षण किया गया। तमसा नदी में पानी का जल स्तर बढ़ जाने के कारण गांव चारों तरफ से गिर जाता है। तमसा नदी पर बना लकड़ी का पुल टूटकर गिर जाने से बह गया। जिलाधिकारी द्वारा स्तरीय निरीक्षण कर मौके की स्थिति की जानकारी ली गई। लकड़ी का पुल गिर जाने के कारण ग्रामीणों को लंबे रास्ते से होकर गुजरना पड़ रहा है, जिससे उन्हें अधिक कठिनाई हो रही है। ग्रामीणों को आने जाने के लिए नाव का सहारा लेना पड़ रहा है। जिलाधिकारी ने तत्काल दो नाव उपलब्ध कराने के लिए अधिकारियों को निर्देशित किया। जिलाधिकारी ने ग्रामीणों को आश्वासन दिया कि लकड़ी के पुल के स्थान पर स्थायी पुल का निर्माण जल्दी किया जाएगा। निरीक्षण के दौरान उप जिलाधिकारी जलालपुर सुभाष सिंह, क्षेत्राधिकारी जलालपुर, तहसीलदार खंड विकास अधिकारी भियांव तथा ग्रामीण मौके पर उपस्थित रहे।
कि हमारे जो ग्रामीण हैं वहाँ पर जो तमसा नदी बह रही है उसमें पानी काफ़ी आ गया है और उसकी वजह से ये गांव जो है चारों तरफ से घिर जाता है। तो उसी के कल हमने अपने एसडीएम साहब, सीओ साहब और बीडीओ साहब सब लोग को बताया था। ये लोग रात में तहसीलदार साहब भी थे, रात में सब लोग आए देखे हुए और उसी के परिप्रेक्ष्य में आज मैंने यहाँ पर सभी अधिकारी के साथ यहाँ पर भ्रमण करके स्थलीय निरीक्षण के मौके की स्थिति जाना। तो जो तमसा नदी में जो अभी तो ये पोजीशन नहीं बनी कि चारों तरफ से घिरने वाली बात है, लेकिन यहाँ पर एक लकड़ी का पुल था जिससे लोग एक कहते शॉर्टकट के रूप में जिसका इस्तेमाल करते थे, वो लकड़ी का पुल टूट गया है और इनको लंबे रास्ते से होकर गुजरना पड़ रहा है। और इसके साथ साथ जब बताते हैं बीच में एक शाखा टूट जाती है जो तमसा नदी की, उसकी वजह से गांव जो है चारों तरफ से घिर जाता है और उसके बाद फिर इनके पास सड़क पे मुख्य रोड पे आने के लिए सिर्फ नाव ही सहारा होती है। तो आज हमने आने पर यहाँ पर नाव की भी व्यवस्था करा के आए हैं और।